हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले Suzlon Energy के बारे में, जिसकी प्राइस 66 के आसपास चल रही है। जब ये 54 के आसपास था निचले लेवल पे, तभी यहाँ पे तीन चार अच्छी खासी न्यूज़ आई थी, ज़बरदस्त तेज़ी हमें यहाँ पे इसके अंदर देखने को मिलेगी। पर लास्ट वीक इस वीक देखोगे तो यहाँ पे ये जो स्टॉक है वो कहीं ना कहीं रुक सा गया है, ठीक है। 66 के आसपास कोई ज़्यादा मूवमेंट नहीं देखने को मिलती है। तो इस वीडियो में हम डिटेल Analysis करने वाले इसके फंडामेंटल टेक्निकल चार्ट के ऊपर इंपॉर्टेंट लेवल भी देखने वाले हैं आने वाले दिनों के लिए। तो चैनल पर ना तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले आपको मिलती रहे। एंड अब तक अगर आपने हमारा व्हाट्सअप एंड Telegram ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, बिल्कुल ही फ्री में आप हमारा व्हाट्सअप एंड Telegram भी ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर भी काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन अपडेट देते रहते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर रिटर्न देख लेते हैं। पिछले पाँच दिनों का देखोगे तो डेढ़ परसेंट के आसपास की हमें गिरावट ही देखने को मिली है। पिछले वन मंथ का डेटा देखोगे तो ट्वेंटी टू परसेंट की अपसाइड है। पिछले सिक्स मंथ का डेटा अगर देखेंगे तो थर्टी टू परसेंट की अपसाइड है। पिछले वन ईयर में देखोगे तो यहाँ पे सेवेंटी थ्री परसेंट का रिटर्न हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। पिछले पाँच सालों का डेटा देखोगे तो three thousand three hundred twenty eight percent का ज़बरदस्त शानदार रिटर्न हमें देखने को मिला है। तो सबसे पहले यहाँ पे फंडामेंटल से शुरुआत करते हैं, क्या क्या चेंजेस देखने को मिले। अभी मार्केट कैप देखोगे तो eighty nine thousand six hundred ninety four crore का, करंट प्राइस सिक्सटी सिक्स का। पी देखोगे तो 90.90 का हो चुका है। इंडस्ट्री का पी देखोगे तो 64 का है, तो पी यहाँ पे थोड़ा सा अभी बढ़ा हुआ ही देखने को मिल रहा है। साथ ही में बुक वैल्यू 3.32 का है, इंट्रिंसिक वैल्यू देखोगे तो 5.76 एंड ग्राम नंबर देखो तो 7.29 का। तो इस हिसाब से देखोगे तो प्राइस थोड़ा सा हमें एक्सपेंसिव नजर आ रहा है। रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड 24.9%, रिटर्न इक्विटी है 28.8%, दोनों परसेंटेज काफ़ी शानदार है। 15 से ऊपर हो तो काफ़ी अच्छे माने जाते हैं। थ्री ईयर का प्रॉफिट ग्रोथ 44.8% का है, थ्री ईयर का ईपीएस ग्रोथ 41% का, ये भी काफ़ी अच्छा खासा यह भी यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिल रहा है। साथ ही में कंपनी डिविडेंड नहीं देती है, डेट सिर्फ और सिर्फ 277 करोड़ का है एंड डेट इक्विटी 0.06, तो जीरो डेट वाली कंपनी आप इसको बोल सकते हो। 86 का यहाँ पे 52 हाई रहा है, एटी, थर्टी थ्री का 52 लो रहा है, 52 हाई अभी देखोगे तो 23% की गिरावट के ऊपर अभी आपको ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो अभी यहाँ पे चार्ट के ऊपर इंपॉर्टेंट लेवल देखते हैं। अगर आपने देखा होगा कि 86 के आसपास का इसका हाई था, वहाँ से अगर आप देखोगे तो लगातार गिरावट हो रही थी, इसने लो बनाया था 53 के आसपास का। एंड इसके बाद अगर आपने यहाँ पे देखा होगा तो अच्छी खासी न्यूज़ आई थी काफ़ी सारी, एंड ज़बरदस्त तेज़ी भी देखने को मिली थी 68 के आसपास, ठीक है। इसके बाद देखोगे तो यहाँ पे साइडवेज अभी कंसोलिडेट कर रहा है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे इंपॉर्टेंट लेवल की बात करेंगे, उसके पहले मैं बता दूं कि यहाँ पे आप देख सकते हो 200 डे का मूविंग एवरेज का लेवल है और इसी का आसपास का सपोर्ट लिया था एंड अच्छी खासी हमें यहाँ पे तेज़ी भी देखने को मिली है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट का यूज़ करके हम लेवल निकालेंगे। टॉप से लेकर अगर बॉटम हम यहाँ पे देखें तो हमारे पास यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो यहाँ पे आ जाएंगे। तो सबसे पहला हमारा जो रेजिस्टेंस लेवल अभी के लिए देखने को मिल रहा है वो यहाँ पे है 0.5 का एंड 0.6 का लेवल आप यहाँ पे देख सकते हो।
69 से लेकर 73 का, तो ये दोनों सबसे पहले रेजिस्टेंस है एंड इसी के आसपास स्टॉक आके रुका हुआ हमें नजर आ रहा है, ठीक है। नीचे से अच्छी खासी तेजी एंड इसके आसपास अभी कंसोलिडेट करता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे ये 73 को क्रॉस करके ऊपर की साइड सस्टेन करेगा, उसके बाद नेक्स्ट आपको 86 का यहाँ पे पड़ाव देखने को मिल सकता है। इसके बाद 95 एंड इसके बाद यहाँ पे 127 तक का लेवल आपको देखने को मिल सकता है। तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस आपके लिए ये वाले रहेंगे, जब यहाँ पे 69 के ऊपर क्रॉस करके 73 के आसपास यहाँ पे कंसोलिडेट करेगा उसके बाद। एंड अभी के लिए अगर इंपॉर्टेंट सपोर्ट की बात करें तो मेजर बड़ा सपोर्ट हमें यहाँ पे 62 का देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो 62 का आप यहाँ पे सपोर्ट मान के चलिए, ऊपर की साइड तो मैंने आपको लेवल दिखा लिया फिबोनाची रिट्रेसमेंट के, तो वो आपको रेजिस्टेंस की तरह काम करेगी। यहाँ पे कंपनी का पीएनएल देखोगे तो सेल्स ग्रोथ जो है 2013 में 18,914 करोड़ का चल रहा था, फिर इसके बाद यहाँ पे कम हुआ। एंड अभी की अगर बात करें तो पिछले 2020 से देखोगे तो यहाँ पे जो इनका सेल्स है वो वापस से बढ़ना शुरू हो चुका है। अभी देखोगे तो हाईएस्ट 7882 करोड़ का यहाँ पे देखने को मिला है। तो 2020 से अच्छा खासा सेल्स ग्रोथ हमें वापस से देखने को मिला है। इसके साथ साथ नेट प्रॉफिट देखोगे तो पहले यहाँ पे बहुत ही नेगेटिव में लॉस कर रही थी कंपनी। 2020 में भी देखोगे तो 2692 करोड़ का लॉस था। इसके बाद देखोगे 2022 में भी लॉस था। पर अभी अगर आप देखोगे तो कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा है। 2023 में 2887 करोड़ का किया था, 2024 में 660 करोड़ का, अभी देखोगे तो 960 करोड़ का चल रहा है। तो अभी यहाँ पे सेल्स एंड प्रॉफिट कंपनी वापस से अच्छा करने लगी है। एंड होल्डिंग की अगर बात करें तो प्रमोटर की होल्डिंग आप देख सकते हो अभी 13.25% की है। एफआईएस की होल्डिंग यहाँ पे 23.72%, डीआईएस की होल्डिंग देखो तो 9.02%, पब्लिक के पास कितना है 54% का है, ठीक है। तो प्रमोटर की होल्डिंग बहुत ही कम है एंड काफ़ी टाइम से कुछ चेंजेस नहीं देखने को मिल रहा है, पर एफआईएस जो अपनी होल्डिंग लगातार यहाँ पे इंक्रीज करते हुए नजर आ रहे हैं। एंड डीएस की होल्डिंग भी देखो तो अभी यहाँ पे काफ़ी अच्छी खासी वापस इंक्रीज होकर 9% हो चुकी है, पब्लिक के पास 54% की होल्डिंग है। तो दोस्तों अभी तो यहाँ पे कंसोलिडेशन जोन में है, जैसे यहाँ पे 71 73 क्रॉस करेगा तो उसके बाद हमें एक नया हाई की तरफ स्टॉक जो जाता हुआ नजर आ सकता है। बाकी डिटेल Analysis हमने कर लिया है, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिएगा। Thank you, thank you very much.